आपकी स्क्रीन के सामने एक फोटो आपको दिखाई दे रही है। यह है पंजाब के सत्रहवें नंबर के मुख्यमंत्री बन गए हैं और आम आदमी पार्टी की सरकार आप देखिए दिल्ली के बाद किसी राज्य में पहली बार बन रही है। और आप सभी जानते हैं कि दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है। अब आगे की इनकी राजनीतिक यात्रा यहाँ से शुरू होगी आम आदमी पार्टी की। अगर पंजाब में बेहतर ये आप देखिए दिल्ली की तरह शिक्षा उपलब्ध करा सकते हैं, स्वास्थ्य उपलब्ध करा सकते हैं और भी अन्य जो मानव की ज़रूरतें होती हैं, जो सुविधाएं की ज़रूरत होती है, अगर उन्हें बेहतर कर पाते हैं तो आप सोचिए कि इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए कि आगे देश में और भी राज्यों में ये पार्टी जाएगी। ठीक है, तो आपके सामने ने पंजाब के नए मुख्यमंत्री दिखाई दे रहे हैं। तो आज हम लोग पंजाब बारे के राज्य के बारे में कुछ पॉइंट जान लेते हैं और आपको कुछ क्या बता देते हैं, अभी तक कितने मुख्यमंत्री हुए हैं पंजाब के, उन पर भी बात कर लेते हैं। तो भगवंत मान को तो आप सामने अपने देख ही रहे हैं, एक बार पंजाब को देख लीजिए आप लोग, उसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं। तो आप देखेंगे पंजाब आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ये है पंजाब, इसकी राजधानी चंडीगढ़ है और विधानसभा में 117 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं। ये भी पंजाब के बारे में याद रखिएगा। पंजाब की सीमा की बात करें तो आप देखिए किससे लगती है, राजस्थान से, महाराष्ट्र किससे, हरियाणा से, हिमाचल प्रदेश से और जम्मू कश्मीर से। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, पाकिस्तान का पड़ोसी है, समझ रहे हैं। तो ये भी याद रखने लायक बातें हैं। अब देखिए पंजाब के मुख्यमंत्री उत्तर भारत के पंजाब राज्य की सरकार के प्रमुख होते हैं और भारतीय संविधान के मुताबिक पंजाब के राज्यपाल राज्य के न्यायपालिका होते हैं, लेकिन वास्तविक कार्यकारी प्राधिकारी मुख्यमंत्री के पास होता है। और एक बात आप लोग सभी जानते हैं कि देखिए जो मुख्यमंत्री होता है इसे जनता के प्रति जवाबदेही रहती है, जो राज्यपाल होता है उसके पास कोई जवाबदेही नहीं रहती है। अब आप सोच लीजिए आम आदमी पार्टी है, इसका मुख्यमंत्री है आप देखेंगे भगवंत मान। आप सोचिए अगर भगवंत मान अच्छा काम नहीं करते हैं तो उन्हें जनता नकार देगी, राज्यपाल अगर अच्छा काम नहीं करता है तो राज्यपाल पर क्या असर पड़ने वाला है। तो इसीलिए आप देखिए कि जो वास्तविक शक्तियां होती हैं वो मुख्यमंत्री के पास होती हैं। केंद्र में आप देखते हैं राष्ट्रपति को छोड़कर किसके पास, प्रधानमंत्री के पास होती हैं। पंजाब पंजाब विधानसभा के चुनाव के बाद राज्यपाल आमतौर पर सरकार बनाने के लिए बहुसंख्यक पक्ष यानी कि गठबंधन को आमंत्रित करता है, यानी कि जिसके पास बहुमत होता है। राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, ये तो क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है।
जिन, जिनमें मंत्रिमंडल के सामूहिक रूप से विधानसभा के लिए जिम्मेदार रहते हैं। वही यह देखते हैं उन्हें विधानसभा का विश्वास, मुख्यमंत्री के कार्यकाल पाँच वर्ष साल के लिए यह कोई अवधि सीमा नहीं है, लेकिन सामान्यतः देखा जाता है पाँच साल तक मुख्यमंत्री रहता है। और कई राज्यों में आप देखते हैं पहले ही सरकारें गिर जाती हैं अगर उनके पास बहुमत की ना हो, गठबंधन की हो, या आप देखिए कि मुख्यमंत्री बदल दिए जाते हैं। तो ये भी देखिए 16 मार्च 2022 को भगवंत मान ने शपथ ली हुई है। तो अब हम लोग बात करते हैं पंजाब के मुख्यमंत्री। और याद रखिए, देखिए पंजाब अगर आप लोग देखें तो पहले से रहा है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें आज़ादी मिली 15 अगस्त को, उस समय पंजाब और हरियाणा एक तरह से मिलाकर आपके राज्य हुआ करता था, पंजाब कहलाता था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकारें रही हैं शुरू से, तो आप देख रहे हैं। तो गोपीचंद भार्गव को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कहां बनाया गया था? इन्हें विधायक बनाया गया था। विधायक थे, पूर्णी के विधायक थे गोपीचंद भार्गव। इन्हें मुख्यमंत्री पंजाब का बनाया गया था और 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास तक रहे थे, एक साल 241 दिन का इनका समय रहा था। तो अगर आपसे पूछे कि पंजाब के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? गोपीचंद भार्गव। फिर आप देखेंगे भीमसेन सच्चर थे, ये उन्नीस अठारह सौ चौरानवे से उन्नीस सौ अठहत्तर का इनका जीवन काल रहता है। ये लुधियाना सीट दक्षिण से विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। और शुरू में आप देखिए जितनी सरकारें हुई वो कांग्रेस की हुई। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक रहे। इन्होंने इस्तीफा दे दिया था और आप देखेंगे एक सौ अट्ठासी दिन का इनका समय रहा था। कितना? एक सौ अट्ठासी दिन का। फिर आप देखेंगे कि गोपीचंद भार्गव ये दोबारा आए, क्या है, दोबारा आए और पूरी पूर्णी के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास से रहते हैं और बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन तक, एक वर्ष दो सौ पैंतालीस दिन रहे थे। ठीक है, फिर राष्ट्रपति शासन रहता है बीस जून से उन्नीस सौ इक्यावन से सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक, तीन सौ दो दिन। आप समझ रहे हैं, सबसे ज्यादा राष्ट्रपति शासन। भीमसेन सच्चर, ये आप देखेंगे लुधियाना सीट दक्षिण से विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ये थे। सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस तेईस जनवरी उन्नीस सौ छप्पन तक रहे थे, तीन साल दो सौ इक्यासी दिन इन्होंने मुख्यमंत्री का पद संभाला था। फिर प्रताप सिंह कैरो, ये सुजनपुर से विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ही थे और तेईस जनवरी उन्नीस सौ छप्पन से इक्कीस जून उन्नीस सौ चौंसठ तक ये रहे थे, आठ वर्ष आठ वर्ष एक सौ पचास दिन। आप समझिए बहुत लंबा काल काल रहा था। गोपीचंद का भार्गव, ये विधान परिषद के सदस्य थे। विधानसभा और विधान परिषद आप लोगों ने देखा होगा, अब तो पंजाब में आपकी विधान परिषद नहीं है। लेकिन एक बात और आपको बता दूं, अगर आप लोग किसी भी विधायक और विधान परिषद सदस्य भी नहीं है फिर भी आप लोग मुख्यमंत्री बन सकते हैं। ममता बनर्जी को आप लोग ले लीजिए, चुनाव हारने के बाद आपने देखा है फिर छह महीने के, के अंदर उन्होंने चुनाव लड़ा था विधानसभा का, एक सीट खाली करवा के। नीतीश कुमार को ले लीजिए, विधान परिषद से चुनाव लड़के जाते हैं, विधानसभा का नहीं लड़ते हैं। उद्धव ठाकरे आप देख लीजिए, तो अगर आप सदस्य नहीं हैं तो छः महीने तक आप लोग मुख्यमंत्री रह सकते हैं, और लेकिन छः महीने के अंदर आपको विधानसभा या विधान परिषद से सदस्य बनना होता है। तो गोपीचंद भार्गव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे, 21 जून उन्नीस सौ चौंसठ से 6 जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ पंद्रह दिन रहे थे। रामकिशन ये जुलंधर जुलंधर सीट के नॉर्थ ईस्ट के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ही थे। ये 7 जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ से 5 जुलाई उन्नीस सौ छियासठ तक रहे थे, हैं, एक वर्ष तीन सौ तिरसठ दिन। फिर आप देखेंगे फिर राष्ट्रपति शासन पंजाब में लगा था और 5 जुलाई उन्नीस सौ छियासठ से लेकर आप देखेंगे 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ यानी कि 119 दिन लगा था। फिर आप देखिए पंजाब के मुख्यमंत्री हरियाणा के अलग होने के बाद, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को अलग हो गया था आपका पंजाब हरियाणा से, तो गुरमुख सिंह हरियाणा अलग हो गया था पंजाब से, तो आपका पंजाब बचा। तो गुरुमुख सिंह मुसाफिर ये आप देखेंगे विधान परिषद के सदस्य थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से 8 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ, एक सौ सत्ताईस दिन रहे थे विधायक, क्या रहे थे मुख्यमंत्री पंजाब के। गुरनाम सिंह किला रायपुर के विधायक थे, शिरोमणि अकाली दल के। पहली बार आप देखिए शिरोमणि अकाली दल की क्या सरकार बनी थी 8 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ में पंजाब में, और 25 मार्च नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ दो सौ बयासठ दिन ये रहे थे। लखमन सिंह गिल ये धर्मो धर्मकोट के विधायक थे, से विधायक थे, शिरोमणि अकाली दल के थे, और 25 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ से 23 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ तक रहे थे, यानी कि दो सौ बहत्तर दिन इन्होंने मुख्यमंत्री पद संभाला था। फिर आप देखें राष्ट्रपति शासन लगा था उन्नीस सौ अड़सठ से 23 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ से 17 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक, एक सौ अठहत्तर दिन का। पंजाब में आप देखिए बहुत, अब देखिए या तो वहाँ की शासन व्यवस्था ना चल रही हो और भी कोई प्रॉब्लम हो, तब आप देखते हैं कि राष्ट्रपति शासन लग जाता है। गुरनाम सिंह एक किला रायपुर के विधायक थे, शिरोमणि अकाली दल के थे। 17 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर से 27 मार्च उन्नीस सौ सत्तर, एक वर्ष अड़तीस दिन विधायक मुख्यमंत्री रहे थे पंजाब के। प्रकाश सिंह बादल शिरोमणि अकाली दल के थे, 27 मार्च 1970 से 14 जून उन्नीस सौ इकहत्तर तक एक साल उन्यासी दिन रहे थे मुख्यमंत्री। फिर राष्ट्रपति शासन लग गया था 14 जून 1971 से 17 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर तक, 277 दिन लगा रहा था। फिर जैल सिंह आनंदपुर, आनंदपुर के साहेब विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। 17 मार्च उन्नीस सौ बहत्तर से 30 अप्रैल 1977 तक रहे थे, 5 साल चौदह चवालीस दिन, ठीक है। फिर आप राष्ट्रपति शासन लग गया था 1977 में, 30 अप्रैल 1977 से 27 जून 1977 तक, इक्यावन दिन का। फिर आप देखेंगे प्रकाश सिंह बादल फिर ये मुख्यमंत्री बने थे पंजाब के, गिरदवाहा के विधायक थे, और 20 जून 1977 से 17 फरवरी 1980 तक दो वर्ष 242 दिन ये मुख्यमंत्री रहे थे। फिर राष्ट्रपति शासन लगा था 17 फरवरी 1980 से जून 6 जून 1980, 110 दिन का। फिर दरबारा सिंह ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नागोडर के नाकोडर के विधायक थे, ये 6 जून 1980 से 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी तक, यानी 3 साल 126 दिन पंजाब के विधायक रहे थे। क्या विधायक नहीं, मुख्यमंत्री।
फिर आपका राष्ट्रपति शासन लगा था 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी से उनतीस सितंबर उन्नीस सौ पचासी तक, एक वर्ष दो सौ चौवन दिन का, एक साल दो सौ चौवन दिन का। सुरजीत सिंह बरनाला फिर आपके मुख्यमंत्री बने थे, कहाँ के? पंजाब के, बरनाला के विधायक थे, शिरोमणि अकाली दल के थे और 29 सितंबर उन्नीस सौ पचासी से 11 जून उन्नीस सौ सतासी तक रहे थे, एक साल दो सौ छप्पन पचपन दिन मुख्यमंत्री रहे थे पंजाब के। फिर आप देखेंगे राष्ट्रपति शासन लग गया था 11 जून उन्नीस सौ सतासी से 25 फरवरी उन्नीस सौ बानवे तक, चार साल दो सौ उनसठ दिन का। आप सोचिए इतने बार आपका पंजाब में क्या लगा, राष्ट्रपति शासन। बेअंत सिंह ये जलंधर कैंटोमेंट कैंटोनमेंट के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। 25 फरवरी उन्नीस सौ बानवे से 31 अगस्त उन्नीस सौ बानवे तक ये क्या बने थे, एक मुख्यमंत्री थे, तीन वर्ष एक सौ सतासी दिन, इनकी डेथ हो गई थी। फिर हरचरण सिंह बरार ये मुख्यमंत्री बनते हैं अगले पंजाब के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे और 31 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से 21 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे तक, एक साल बयासी बयासी दिन उन्होंने संभाला था मुख्यमंत्री का पद पंजाब का। राजेंद्र सिंह कुट्ठल, राजेंद्र सिंह भट्टल लेहरा के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे। 21 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे से 11 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे तक रहे थे, बयासी दिन। फिर प्रकाश सिंह बादल आते हैं, शिरोमणि अकाली दल के थे, 12 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे में ये विधायक वो बनते हैं मुख्यमंत्री और 26 फरवरी उन 2002 तक यानी कि पाँच वर्ष चौदह दिन ये मुख्यमंत्री बनते हैं पंजाब के। फिर अमरिंदर सिंह, और आपकी बार आप देखिए कि आम आदमी पार्टी की इतनी तगड़ी खबर थी कि सब मुख्यमंत्री यहाँ के हार गए चुनाव, वर्तमान और पुराने मुख्यमंत्री बड़े बड़े धुरंधर चुनाव हार गए। तो अमरिंदर सिंह की बात करें तो पटियाला के टाउन के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे। 26 फरवरी 2002 से मुख्यमंत्री बनते हैं और 1 मार्च 2007 तक यानी कि पांच वर्ष तीन दिन तक इन्होंने मुख्यमंत्री का पद संभाला था। ठीक है, फिर आप देखेंगे प्रकाश सिंह बादल दोबारा आते हैं यहाँ इनके बाद, और लांबी के विधायक थे, शिरोमणि अकाली दल के थे। 1 मार्च से ये 2007 से रहते हैं, 16 मार्च 2017 तक, 10 साल 15 दिन इन्होंने पद संभाला था। तो सबसे ज्यादा आप समझिए कि यही मुख्यमंत्री रहे हैं, कई बार आप देखिए। फिर अमरिंदर सिंह आ जाते हैं, पटियाला के टाउन के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। ये 16 मार्च 2017 से 18 सितंबर 2021 तक रहते हैं, चार वर्ष एक सौ छियासी दिन। फिर आपने देखा होगा इनसे इस्तीफा ले लिया था कांग्रेस ने, चरण सिंह चन्नी आ गए थे, चमकौर साहिब के विधायक थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। 20 सितंबर 2021 को पद संभाला इन्होंने और 16 मार्च 2022 को इन्होंने क्या किया, अपना इस्तीफा दे दिया। 177 दिन रहे, क्या रहे विधायक। आप देखे होंगे कि चरण सिंह चन्नी भी अपनी दोनों सीटों से, दो सीटों से विधायकी का चुनाव लड़ रहे थे, हार गए। भगवंत मान सिंह ये धुरी के विधायक हैं और आम आदमी पार्टी के हैं। 16 मार्च 2020 को इन्होंने पद संभाला है और अब देखो कितने दिन तक संभालते हैं। ठीक है, पहले ये लोकसभा के सदस्य थे तो इनका लोकसभा में भी इन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया, आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे हैं।
तो यही कहानी रही है पंजाब के मुख्यमंत्रियों के बारे में। एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, जरूरी होता है राज्यों के बारे में, या फिर आप पंजाब से हैं तो परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं, ठीक है।